नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस एनालिसिस वीडियो में। तो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग दो स्टॉक के ऊपर बात करने वाले हैं जिसके के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रहे हैं। बहुत से लोग आपको ऊपर के लेवल पे इन दोनों स्टॉक्स को बाई कर लिए हैं। तो इससे पहले भी हम लोगों ने एनालिसिस किया था, एक बार फिर से हम लोग देखेंगे जो किस लेवल पे हम लोग फ्रेश बाइंग कर सकते हैं और कहाँ पे जो है अगर ऊपर के लेवल पे जिन लोगों ने आपको ऑलरेडी बाई कर रखा है तो उन लोगों को क्या करना चाहिए, जो लोग नीचे के लेवल से बने हुए हैं उन लोगों का क्या प्लान होना चाहिए। तो हम लोग इन डिटेल आपको टेक्निकली दोनों स्टॉक को डिस्कस करने वाले हैं। आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा और सभी चीज़ों को ध्यान से नोट डाउन कीजिएगा। तो चलिए अब जो है हम लोग एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो स्टॉक है वो है आपको ऊर्जा ग्लोबल। ऊर्जा ग्लोबल के ऊपर इससे पहले भी मैंने आपको डिस्कशन वीडियो बनाया था और एक बार फिर से अगर इस चार्ट में देखेंगे, इस स्टॉक के चार्ट में देखेंगे तो यहाँ पे जब 24, 25 के अराउंड था उस टाइम में ही मैंने आपको वार्न किया था जो ये स्टॉक आपको और नीचे आ सकता है, यहाँ पे जो है अभी आपको फ्रेश बाइंग नहीं करनी चाहिए। और देखिए कहीं ना कहीं अपने लेवल सपोर्ट लेवल के पास जो है ये स्टॉक आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे अप्रोच करने वाला है। अभी भी यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत डिस्टेंस है अपने सपोर्ट लेवल से, बट यहाँ से अब धीरे-धीरे जो है यहाँ पे आपको लोग पिक करना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि अगर यहाँ पे देखेंगे तो वन साइडेड मूवमेंट था, इसलिए मैंने आपको मना किया था। टेन रुपीज़ से थर्टी थ्री रुपीज़ का यहाँ पे आपको हाई लगाया था। उसके बाद फिर जो है कंटिन्यूस वहाँ से ऊपर की ओर से सेलिंग देखने को मिल रहा है। बहुत से लोग आपको यहाँ पे 25, 26, 27 इस रेंज में बहुत से लोगों ने आपको यहाँ पे बाइंग स्टार्ट किया, क्योंकि जब स्टॉक ऊपर जा रहा था अपर सर्किट में उन लोगों को यहाँ पे वो, वो मौका नहीं मिल रहा था। जैसे ही स्टॉक में अपर लोअर सर्किट लगना स्टार्ट हुआ, लोगों ने यहाँ पे आपको परचेज करना स्टार्ट कर दिया और उसके बाद से कंटिन्यू ऊपर के लेवल से बिकवाली देखने को मिल रही, मिल रही है। आज अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है आपको यहाँ पे आज नॉर्मल ट्रेडिंग डे की तरह ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे आज आपको कोई भी सर्किट नहीं लगा हुआ है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे देखिए और गिरावट अभी हो सकती है। यहाँ पे जो है आपको टेन टू इलेवन रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक आपको आ सकता है। ये एक सपोर्ट जोन है जहाँ पे कि ये स्टॉक आपको रिटेस्ट कर सकता है इस सपोर्ट जोन को, ज-, जिस आपको रेसिस्टेंस को ब्रेक किया था और यहाँ से जो है आपको वन साइडेड मूव दिया था, एक बार फिर से उस रेसिस्टेंस को सपो-, आपको टेस्ट कर सकता है, वहाँ पे सपोर्ट ले सकता है और फिर वहाँ से आपको ये ऊपर की ओर निकल सकता है। तो जो लोग ऊपर के लेवल से यहाँ पे आपको बाई करके बैठे हुए हैं वो लोग यहाँ पे अभी एवरेज नहीं करेंगे, थोड़ा सा और वेट करेंगे और एक से दो रुपया यहाँ पे और नीचे आपको ये स्टॉक मिल सकता है उस लेवल के अराउंड। अगर इलेवन ट्वेल्व रुपीज़ के अराउंड अगर मिलता है तो वहाँ पे अगर आप एवरेज करेंगे तो बहुत ही अच्छा एवरेज रहेगा। दूसरी बात एक और जो आज मैंने एक कमेंट देखा, आपको थर्टी टू थाउजेंड क्वान्टिटी जो है उन्होंने बाई कर रखा है और वो भी बहुत हायर प्राइस पे यहाँ पे आपको बाई कर रखा है।
तो एक चीज़ समझिए, अगर आप इतने हैवी क्वांटिटी में बाई करते हैं, आपके पास अगर कन्विक्शन है, आपने खुद से रिसर्च किया है, बहुत अच्छी बात है, आप ले सकते हैं। लेकिन कभी भी दूसरे के एनालिसिस पे इतने हैवी क्वांटिटी को बाई करने से जो है थोड़ा उससे पहले खुद का रिसर्च आपको ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ट्रेड आपके अगेंस्ट में जाता है तो फिर जो है आपको वहाँ पे पता होना चाहिए जो एग्जैक्टली आपको कैसे ट्रेड को मैनेज करना है। तो इसीलिए अगर इतने हैवी क्वांटिटी में आप लोग ट्रेड करते हैं तो आप लोगों को खुद से भी वहाँ पे एनालिसिस करना चाहिए। तो आज अगर हम लोग बात करेंगे तो ऊर्जा ग्लोबल में अभी और गिरावट देखने को मिल सकता है, तो अभी एग्रेसिवली यहाँ पे आपको बाई नहीं करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में आप जो है ऐड करना स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉक आपको सपोर्ट जोन को अप्रोच कर रहा है। यहाँ पे कब अपर सर्किट लगना स्टार्ट हो जाएगा आपको नहीं पता चलेगा और उसके बाद से जो है आपको लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। तो इसी वजह से आप थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी यहाँ पे आप जो है ऐड कर सकते हैं, डेली 10 क्वांटिटी 20 क्वांटिटी करके आप जो है यहाँ पे ऐड करते हुए जा सकते हैं, जिससे कि अगर ये स्टॉक प्राइस और नीचे आता है तो आपको यहाँ पे और एवरेज करने का मौका मिल जाएगा। और सपोज अगर यहाँ पे थर्टीन रुपीज़ से या फोर्टीन रुपीज़ से ही रिवर्स हो जाता है तो फिर आपको यहाँ पे आप जो है ट्रेंड को मिस नहीं करेंगे। तो ये चीज़ आपको क्लियरली पता होना चाहिए। स्टॉक में और थोड़ा सा गिरावट आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि टेन रुपीज़ के आसपास जो है आपको सपोर्ट है, तो यहाँ तक जो है स्टॉक एक बार के लिए रिट्रेस बैक हो सकता है और उसके बाद जो है आपको स्टॉक में फिर से फ्रेश मोमेंटम दिख सकता है। तो इसलिए जितने भी लोग यहाँ पे आपको बाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे एग्रेसिव बाइंग नहीं करें, धीरे-धीरे अपने क्वांटिटी को आप बढ़ाते जाए, नीचे की ओर जितना मिलते जाए आप यहाँ पे जो है कलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद से जो है आपको एक अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। ऊपर के लेवल पे जितने भी लोगों ने यहाँ पे आपको बाई किया है वो लोग 11 टू 12 रुपीज़ के आसपास अगर कुछ क्वांटिटी ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो अपने पोजीशन के साथ एज it is बैठे रहिए, क्योंकि अभी आपके पास सेल करने का अपॉर्चुनिटी नहीं है। ऑलरेडी आपका यहाँ पे sixty to seventy percent capital जो है ड्रॉ डाउन हो चुका है। तो यहाँ पे अभी आपको कुछ नहीं करना है। नीचे के लेवल पे जितने भी लोगों ने लिया है उन लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो लोग ऑलरेडी प्रॉफिट में यहाँ पे बैठे हुए हैं। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं दूसरे स्टॉक की। दूसरा स्टॉक है आपको लॉयड स्टील। लॉयड स्टील में इससे पहले भी मैंने आपको एनालिसिस करके बताया था और अभी फिर से मैं आपको सेम लेवल बता रहा हूँ। अभी करंट लेवल के अराउंड जो है सपोर्ट ले सकता है। थर्टीन रुपीज़ से नाइन रुपीज़, ये एक आपको वीकली चार्ट में एक सपोर्ट जोन है और यहाँ पे इससे पहले भी आपको सपोर्ट लिया था, बाउंस किया था और सेम इस लेवल से आपको कहीं ना कहीं बायर्स एक्यूमुलेट होते हुए नजर आ रहे हैं। नीचे के लेवल से आपको एक अच्छा रिजेक्शन दिख रहा है। नीचे इमीडिएट सपोर्ट है। वीकली वीक का third trading session already almost आपको ओवर हो चुका है, तो यहाँ पे एक आपको पिन बार टाइप का कैंडल का फॉर्मेशन होता हुआ दिख रहा है।
तो नीचे के लेवल से ट्वेल्व थर्टीन रुपीज़ के लेवल से आपको यहाँ पे बायर्स का प्रेशर थोड़ा सा दिख रहा है। तो जो लोग भी यहाँ पे आपको फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं, धीरे-धीरे इस स्टॉक में भी अपना पोजीशन बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। इससे पहले के भी वीडियो में मैंने आपको बताया था और अभी भी बता रहा हूँ, जो यहाँ पे इस लेवल के अराउंड आप एक्यूमुलेट कर सकते हैं। ये एक अच्छा बाइंग जोन है, यहाँ से स्टॉक जो है आपको ऊपर की ओर रिवर्स हो सकता है। थोड़ा सा टाइम स्पेंड करने के बाद आपको ऊपर की ओर यहाँ से निकल सकता है। जो लोग यहाँ पे 26, 27, 28 के लेवल से लिए हुए हैं, अगर वो लोग चाहे तो थोड़ा बहुत आप यहाँ पे जो है ऐड कर सकते हैं, जिससे कि आपका एवरेज प्राइस डाउन हो सकता है। बाकी एग्जिट करने का ये सही समय नहीं है, क्योंकि आपका भी ऑलरेडी जो है 50 टू 60% कैपिटल यहाँ पे ड्रॉ डाउन हो चुका है। नीचे के लेवल से जितने भी लोगों ने पोजीशन बनाया है वो लोग कंटिन्यू बना के रख सकते हैं, क्योंकि वो लोग ऑलरेडी एक अच्छे प्रॉफिट में हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे, लेवल्स आप लोगों को क्लियरली पता चल गया होगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, एनालिसिस पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद।